Hello everyone, welcome to my channel. तो आज मैं आपके लिए लाई हूँ WHITE SAUCE PASTA की बहुत ही इजी एंड यम्मी सी रेसिपी। तो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने लिया है, जैसे हमने एक गिलास पास्ता लिया तो दो गिलास पानी और एक कड़छी ऑयल डालकर हमने इसको अच्छे से उबाल लेना है। ऑयल हम इसलिए डालते हैं ताकि ये जो पास्ता है आपस में चिपके नहीं। तो अब हम पहले इसको 80% तक कुक करेंगे, चेक करेंगे। ओह, इट्स वेरी हॉट। तो धीरे से चेक करिए, देखिए 80% तक पक चुका है। तो हम गैस बंद कर देंगे। अब हम डालेंगे एक पैन में बटर, और बटर डालकर बटर मेल्ट हो जाएगा तो हम इसमें डालेंगे मैदा। इसलिए हम वाइट सॉस सबसे पहले प्रिपेयर कर रहे हैं। तो हमने एक कड़छी मैदा डालकर गैस बिल्कुल लो कर देनी है, बिल्कुल लो फ्लेम पे कुक करेंगे और अच्छे से बटर में मैदा को भून लेंगे। देखिए इसका हल्का हल्का सा ब्राउन कलर आ गया है। तो इसमें हम डालेंगे एक कप भर के दूध, और दूध डाल के हमने करछी को अच्छे से चलाना है, अच्छे से इस मटेरियल को विस्क करना है ताकि इसमें कुछ लम्प्स ना रहें और बहुत ही बढ़िया सी स्मूथ सी हमारी जो वाइट सॉस है वो रेडी हो जाए। देखिए इस तरह की कड़छी ले लीजिएगा आप, ताकि जो इसमें जो मैदा का जम रहा है तो हम इसको अच्छे से इसको मिक्स करेंगे मैश करके, ताकि इसमें कुछ कोई से भी लम्प्स ना रहें और बढ़िया सी हमारी ग्रेवी रेडी हो जाए। तो इसमें हमने डाला है थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी डाली है हमने ब्लैक पेपर, काली मिर्च। तो लीजिए ये हमारी इस तरह से वाइट सॉस तो बिल्कुल परफेक्ट रेडी हो गई है। देखिए यही कंसिस्टेंसी चाहिए हमें। तो अब हम कर देंगे गैस को बंद। देखिए इस तरह से चेक करिए, बिल्कुल परफेक्ट हमारी ये वाइट सॉस बनी है। तो गैस बंद कर देंगे। अब हमने एक दूसरा पैन लिया है, इसमें हम थोड़ा सा बटर डालेंगे, आप देसी घी भी यूज़ कर सकते हैं। और ये vegetables, onions, capsicum, corns and carrot. तो पहले सबसे पहले हमने डाले प्याज, हल्की से पिंकिश कर लेंगे। फिर हम डालेंगे कैरेट। कैरेट क्योंकि थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लेती हैं कुक होने में, तो टू मिनट्स के लिए कुक करेंगे, दैट इज़ इनफ। फिर हम डालेंगे इसमें कैप्सिकम। कैप्सिकम को हमने टू मिनट्स के लिए बस, अ, हिलाना है। और ये मैंने डाल दिए इसमें फ्रोज़न कॉर्न्स। कॉर्न्स डालकर इसमें हल्का सा नमक और काली मिर्च और लाल मिर्च हल्की सी डालेंगे।
इसको हमने ज़्यादा स्पाइसी नहीं बनाना क्योंकि हमने इसके ऊपर बाद में हम इसमें चिल्ली फ्लेक्स और ब्लैक वो डालेंगे ऑरिगेनो। तो अब हमने ये तीनों चीज़ों को मिक्स कर देना है। वाइट ग्रेवी जो हमने वाइट सॉस बनाई थी, सबसे पहले हम उसमें डालेंगे वेजिटेबल्स जो हमने अभी सौटे की हैं हल्की हल्की। फिर हम इसमें डाल देंगे अपना बॉईल किया हुआ पास्ता। इस तरह से देखिए बिल्कुल अलग अलग है क्योंकि हमने इसको बॉईल करते हुए इसमें हमने ऑयल डाला था, इस वजह से ये चिपकता नहीं है। ठीक है, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इस टाइम अगर आपको थोड़ा सा अगर ढीलापन चाहिए, इसमें क्रीमी सा चाहिए तो हम इसमें मिल्क भी ऐड कर सकते हैं। और अगर आप ऐसे थिक वाला खाना पसंद करते हैं तो इट इज़ परफेक्ट. तो बाउल में डाल के सर्व करिए और इन्जॉय करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए।